Hello everyone, welcome to SS Education. आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स का ये डाउट था कि फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस जो है इसमें आता क्या है। तो इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी कि फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस के लिए आपको क्या-क्या कवर करना है और इसका ओवरऑल सिलेबस है क्या। ठीक है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपको मैं बता दूं कि इंश्योरेंस मार्केट जो है वो कहाँ से पढ़ना है, इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो फाइनेंशियल मार्केट में आपको क्या-क्या पढ़ना है ये देखते हैं। देखो, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि फाइनेंशियल मार्केट जो है वो एक्चुअली में है क्या। फाइनेंशियल मार्केट एक मार्केट प्लेस है जहां पर बायर्स और सेलर्स पार्टिसिपेट करते हैं किसी भी एसेट की ट्रेड में। अब ये जो एसेट्स हैं ये कुछ भी हो सकते हैं, या तो फिर ये बॉन्ड्स हो सकते हैं, या ये इक्विटी हो सकता है, या फिर कोई सिक्योरिटीज़ या फिर करेंसीज। ठीक है, तो ऐसी जगह जहाँ पर इनकी ट्रेड होती है उसको बोलते हैं फाइनेंशियल मार्केट। अब देखो, फाइनेंशियल मार्केट मेनली दो टाइप के होते हैं, एक होता है मनी मार्केट और एक है कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट में जो आपको पढ़ना है वो पढ़ना है ट्रेजरी बिल्स, कॉल या फिर notice money, commercial papers, commercial bills और सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स। ये सारे मनी मार्केट के इंस्ट्रूमेंट्स हैं। ठीक है, मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट क्या होता है? देखो, मनी मार्केट वो होता है जब भी हम इन फाइनेंशियल एसेट्स की ट्रेड करते हैं तो अगर हम उसको शॉर्ट टर्म के लिए करते हैं, शॉर्ट टर्म यानी एक साल के अंदर अंदर, ठीक है, वन ईयर के विद इन, तो उसको हम बोलते हैं मनी मार्केट। और अगर ये एक साल से ज़्यादा होता है यानी कि लॉन्ग टर्म के लिए होता है तो उसको हम बोलते हैं कैपिटल मार्केट। एक और चीज़ ध्यान रखना, मनी मार्केट जो है इसको रेगुलेट करता है आरबीआई और कैपिटल मार्केट जो है इसको रेगुलेट करता है सेबी। तो मनी मार्केट में आपको ये सब चीज़ें पढ़नी है। उसके बाद आते हैं कैपिटल मार्केट पे। तो कैपिटल मार्केट जो है उसके दो टाइप्स है, एक तो है इक्विटी मार्केट और एक है डेट मार्केट। सबसे पहले देखते हैं डेट मार्केट्स में आपको क्या चीज़ें पढ़नी है। एक तो आपको पढ़ना है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ क्या होती है, कॉर्पोरेट डेट क्या होता है और पीएसयू बॉन्ड मार्केट क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप डेट मार्केट पढ़ेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि बॉन्ड्स एक्चुअली में होते क्या हैं, सिक्योरिटीज़ क्या होती है और जीरो कूपन बॉन्ड आपने नाम सुना होगा, तो ये जीरो कूपन बॉन्ड है क्या, तो ये सारी चीज़ें आप इसमें पढ़ेंगे। ठीक है, इसके बाद ये जो इक्विटी मार्केट है इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। देखो, इक्विटी मार्केट जो है इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, प्राइमरी, सेकेंडरी और डेरिवेटिव्स। ठीक है, अब देखो जो प्राइमरी मार्केट है इसमें आपको पढ़ना है पब्लिक इशू। पब्लिक इशू जो है इसमें आएगा आपके इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग्स या फिर फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग्स। ये सारी चीज़ें अगर आपने टर्म्स पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि ये पब्लिक इशू में आएगा। उसके बाद आते हैं राइट्स इशू और प्राइवेट प्लेसमेंट्स। ये सारी टर्म्स आपको पढ़नी है प्राइमरी मार्केट के अंदर। यहाँ पर जब आप ये पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जीडीआर क्या होता है, यानी ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट्स का क्या मतलब होता है, एडीआर यानी अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसीट्स का क्या मतलब होता है, आईडीआर का क्या मतलब होता है, इंडियन डिपॉजिटरी रिसीट्स, और फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स क्या होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये आप इसमें पढ़ेंगे। उसके बाद हम बात करते हैं सेकेंडरी मार्केट की। सेकेंडरी मार्केट जो है इसको हम स्टॉक मार्केट भी बोलते हैं।
ठीक है। तो इसमें आप जो एनएसई है, national stock exchange, BSE, Bombay stock exchange और जितने भी रीजनल स्टॉक एक्सचेंजेस हैं इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो डेरिवेटिव्स है, डेरिवेटिव्स में आते हैं एक्सचेंज ट्रेडेड और ओटीसी। ओटीसी मतलब ओवर द काउंटर एक्सचेंज, ठीक है। तो ये सब आप पढ़ेंगे डेरिवेटिव्स में। देखो डेरिवेटिव्स जब आप पढ़ोगे ना तब आपको चीज़ें समझ आएगी कुछ, जैसे कि इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा फॉरवर्ड क्या होता है, आपने नाम सुना होगा फॉरवर्ड, फ्यूचर्स, ऑप्शंस या फिर स्वैप्स। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको डेरिवेटिव्स में समझ आएगी, ठीक है। तो ये मेन ओवरव्यू है जो आपको देखना है। इसमें मैंने आपको मेन टर्म्स बता दी जो आपको पढ़नी है। उसके बाद कुछ और चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है, वो क्या है कि आपको ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जो है इनके बारे में पढ़ना है, जैसे सिडबी हुआ, नाबार्ड हुआ, Exim bank, national housing bank. तो इन सब के बारे में सेपरेटली गूगल पे आप सर्च कीजिए और आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो रेगुलेटर्स होते हैं ये आपको पढ़ने हैं, जैसे आरबीआई, सेबी, आईआरडीएआई। आरबीआई मैंने आपको बताया था मनी मार्केट रेगुलेटर है, सेबी जो है ये कैपिटल मार्केट का रेगुलेटर है, आईआरडीएआई इंश्योरेंस मार्केट का रेगुलेटर है। तो जितने भी रेगुलेटर्स हैं उन सबके बारे में आपको पता होना चाहिए। उसके बाद म्यूचुअल फंड्स भी आपको पढ़ना है, इसको मत भूलना। और जो करंट फाइनेंशियल अवेयरनेस है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे मोस्ट नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो आएंगे, तो ये आप देख लेना। ये जो है ये मैं आपको डेली बेसिस पे कवर करवाती हूँ मंथ बाय मंथ। तो मेरे जो बैंकिंग अवेयरनेस के लेक्चर्स आते हैं, हर मंथ में दो लेक्चर्स ही आते हैं। इसमें मैं आपको फाइनेंशियल मार्केट, बैंकिंग अवेयरनेस और ये सब कुछ कवर करवाती हूँ। तो इसमें जितनी भी करंट की न्यूज़ है वो सारी कवर हो जाती है। आप इन वीडियोस को देख लो, आपका करंट फाइनेंशियल अवेयरनेस जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा आप रेफर कर सकते हैं द हिंदू का न्यूज़पेपर और आरबीआई की वेबसाइट और पीआईबी, ठीक है। इनसे भी आपको जो फाइनेंशियल न्यूज़ है वो पता चल जाएगी। उसके बाद अगर आप में से कोई डिटेल स्टडी करना चाहता है फाइनेंशियल सिस्टम के बारे में तो आप एक बुक को भी रेफर कर सकते हैं, वो है Indian financial system by Bharti V Pathak. ये काफ़ी अच्छी बुक है, काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में इसमें सारी चीज़ें बता रखी है। तो इंडिया का पूरा जो फाइनेंशियल सिस्टम है ये डिटेल में इसमें बता रखा है, काफ़ी बड़ी बुक है ये। लेकिन अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड है इसको पूरा स्टडी करने के लिए तो आप इस बुक को भी रेफर कर सकते हैं। तो आई थिंक मैंने इसमें आपको सारी चीज़ें बता दी जो भी कवर होनी चाहिए फाइनेंशियल मार्केट अवेयरनेस के लिए। अगर आपको कोई भी डाउट हो इससे रिलेटेड तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो तो please hit the like button and also subscribe to my channel. तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching.